इस हफ्ते आप सबको एंटरटेनमेंट का ट्रिपल डोज देने के लिए बॉक्स ऑफिस पर 3 फिल्में, मल्टी स्टार फिल्म फुकरे 3, विवेक अग्निहोत्री की the vaccine war और बॉलीवुड की कंट्रोवर्सी क्वीन Kangana Ranaut की चंद्रमुखी 2 रिलीज हो चुकी हैं। इस बीच आपको बता दें, चंद्रमुखी 2 जिसकी शुरुआत काफी शानदार रही, लेकिन वहीं अपने रिलीज के दूसरे और तीसरे दिन फिल्म का क्रेज हल्का हो गया। और इसी पर सवाल करते हुए कंगना के ही एक फैन ने फिल्म की कलेक्शन को लेकर उनसे सवाल कर डाला और उस ट्विटर यूजर का जवाब देते हुए कंगना ने सबकी बोलती बंद कर दी। अब आप पहले चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हम आप तक बॉलीवुड की सभी एंटरटेनिंग खबरें ऐसे ही पहुंचाते रहें। आपको बता दें, ट्विटर यूजर ने कंगना की फिल्म चंद्रमुखी 2 के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन पर एक ऐसा सवाल कर डाला जिससे कंगना को जवाब देना भारी पड़ गया। यूजर ने फिल्म क्रिटिक तरन आदर्श को टैग करते हुए लिखा, हेलो तरन आदर्श भाई, 4 स्टार रेटिंग देने के बाद लगता है कि आप इस फिल्म के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन पर अपडेट देना भूल गए। मेरा मतलब चंद्रमुखी 2 से है। कंगना ने यूजर को इसका करारा जवाब देते हुए कहा, बड़ी कसक है आपके सीने में मियाँ, नींद नहीं आ रही है, चंद्रमुखी के बारे में सोच रहे हो, मुझसे पूछ लेते 1 मिनट तो तुम्हारी कसक को मसल देती। चंद्रमुखी ने सिर्फ 3 दिन में वर्ल्ड वाइड करीब 40 करोड़ का कलेक्शन किया है, सो जा आप। अब कंगना के इस जवाब ने नई कंट्रोवर्सीज क्रिएट हो रही हैं। अब आपको इस हफ्ते तीनों फिल्मों में से कौन सी फिल्म सबसे ज्यादा पसंद आई, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और क्या आपने कंगना की फिल्म चंद्रमुखी 2 देखी या नहीं, ये भी कमेंट बॉक्स में बताना बिल्कुल मत भूलिएगा। और देखते रहें ENT live.